Celina jaitley के अपनी आंखों से छलका दर्द उनके बेटे को खोने के बाद, चलिए जानते हैं उनकी कहानी। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। वेल, आपको बता दें कि Celina jaitley ने अपने प्री मैच्योर बेबी को खोने के बाद उसका दर्द शेयर करती हुई नजर आ रही हैं। ऐसे में आपको बता दें कि जहां दुनिया एक और प्री मैच्योर डे मनाता है, इस वजह से उन्होंने आज ही प्री मैच्योर डे के मौके पर उन्होंने सोचा कि इससे अच्छा दिन और कोई नहीं होगा जिस दिन वह अपने बेबी को, जिसको उन्होंने खो दिया है, उसके बारे में बताएंगे। वेल, आपको बता दें Celina jaitley ने ट्विंस, ट्विन बेबी को जन्म दिया था। उसमें से एक बच्चे का जन्म हो चुका था और एक बच्चे जन्म लेने के बाद उन्हें उनका अंतिम संस्कार करना पड़ा। ऐसे में आपको बता दें कि किस तरीके से एक बच्चे को कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ा और वहीं दूसरे बच्चे का उन्होंने अंतिम संस्कार किया है। इससे बड़ा दर्द और किसी माँ के लिए कुछ नहीं होगा कि उन्होंने अपने एक बच्चे को खो दिया। वेल, उन्होंने बताया कि प्री मैच्योर स्टेज ऐसा स्टेज होता है जिसमें बच्चे बेहद ही मुश्किल कंडीशन से गुजरते हैं। ऐसे में उन्होंने अपने एक बच्चे को इस मुश्किल कंडीशन से गुजरते देखा है जहां पर उनके बच्चे बेहद ही एक अलग कंडीशन में थे जिसमें वह हेल्पलेस महसूस कर रही थी, उनकी चाह कर भी मदद नहीं कर पा रही थी, जिस पर उनका एक बच्चा काफ़ी प्री मैच्योर कंडीशन में था, बेहद ही मुश्किल हालात थे। लेकिन ऐसे में वो बच्चा तो बच गया, लेकिन दूसरे बच्चे को वो बचा नहीं पाई जिनका उन्होंने अंतिम संस्कार किया है। ऐसे मौके पर प्री मैच्योर डे पर उन्होंने इस दर्द को बयां किया है और उन्होंने ये बताया है कि प्री मैच्योर डे बेसिकली इस दिन को, इसीलिए बनाया गया है ताकि तमाम पेरेंट्स अपने उस दर्द को बयां कर पाएँ अपने उन बच्चों के लिए जो इस ज़िंदगी में नहीं है प्री मैच्योर होने की वजह से। वेल, Celina jaitley भी काफ़ी इमोशनल होकर उन्होंने इस पोस्ट को शेयर किया है और उन तस्वीरों को भी शेयर किया है अपने बच्चों के साथ। लगातार सोशल मीडिया पर ये तस्वीर वायरल हो रही है और लगातार इनके ये पोस्ट पर काफ़ी लोग रिएक्ट कर रहे हैं। वेल, अगर आप भी देखिए इस पोस्ट को और बताइए कि Celina jaitley के ये अनकही कहानी के बारे में आप क्या राय देना चाहेंगे या क्या कहना चाहेंगे, कमेंट करके बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।